गुड मॉर्निंग माँ जी। गुड मॉर्निंग तो ठीक है बहू, तू पर मुंह लटका के क्यों खड़ी है? क्या हो गया? आज तो तेरी शादी का पहला दिन है और आज ही मुंह लटका लिया। सब ठीक तो है ना? हाँ मम्मी जी, सब ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, पर ये मुझसे बात नहीं कर रहे हैं। आज तो मेरी शादी का पहला दिन है ना, फिर क्यों बात नहीं कर रहे? अरे ऐसा क्या कर दिया तूने मेरे बेटे के साथ जो शादी के पहले दिन ही तुझसे बात नहीं कर रहा है? ज़रूर तेरी ही गलती होगी, नहीं तो मेरा बेटा ऐसा क्यों करेगा? उसने तो अपनी पसंद से शादी करी है तुझसे और अब तुझसे ही बात नहीं कर रहा। हम्म। मम्मी जी आप ये क्या बोल रहे हो? मैं क्यों ऐसा कुछ करूँगी? मेरे से तो बात ही नहीं करी उन्होंने, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्यों मुझसे बात नहीं कर रहे हैं। अब देख बहू, तुम पति पत्नी के रिश्ते में मैं क्या ही बोल सकती हूँ, तुम दोनों देख लो आपस में क्या करना है क्या नहीं। आते ही झगड़ा शुरू कर दिया। हम्म।
मम्मी, मैं ऑफिस के लिए निकल रहा हूँ, मेरा लंच बॉक्स लाकर दे दो।
मैं लाती हूँ ना जी आपका टिफिन, आप मम्मी जी को क्यों परेशान कर रहे हैं?
मैंने तुमसे बोला क्या? मैंने तुमसे बात करी क्या? तो ज़बरदस्ती मेरी बातों में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं स्वीटी को बोल देती हूँ, वही दे देगी मेरा टिफिन। तुम अपने काम से काम रखो।
अरे बेटा क्या हुआ है, तू इतना गुस्सा क्यों हो रहा है बहू पे? कल ही तो तेरी शादी हुई है, आज ही तू ऑफिस चल दिया। कहीं मत जा, जा बहू को कहीं घुमा ला आज।
माँ, आप भी शुरू मत हो जाओ, मेरे पास इन फालतू चीज़ों के लिए टाइम नहीं है और मुझे बहुत काम है ऑफिस में। मैं जा रहा हूँ, मत दो कोई टिफिन।
ए बहू, बस यहाँ रोना गाना मत कर, अब नहीं सुन रहा तो मैं क्या करूँ? तुम दोनों आपस में देख लो क्या करना है। जा मेरे लिए एक कप चाय बना के ला। जी माँ जी अभी लाई। पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि इस घर के लोग मुझसे कुछ ना कुछ ज़रूर छिपा रहे हैं। सबको पता है मेरे साथ जो भी हो रहा है, लेकिन कोई भी जानते हुए कुछ नहीं करना चाह रहा है। हे भगवान, मैंने ऐसा क्या गुनाह कर दिया है जो आप मुझे उसकी सज़ा ऐसे दे रहे हो? और कोई वजह तो हो ही नहीं सकती। ग्यारह बज गई, ये अभी तक ऑफिस से क्यों नहीं आए? माँ जी तो बोल रही थी कि नौ बजे तक आ जाते हैं घर, फिर क्यों नहीं आए? अरे आ गए आप, बहुत देर कर दी, ग्यारह बज गई। कोई बात नहीं, आप बैठिए, मैं गरम करके खाना लगाती हूँ आपको।
मैं खाना बाहर से खाकर आया हूँ। और हाँ, एक बात तुम कान खोलकर सुन लो, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है मेरा इंतजार करने की, मेरे लिए कुछ करने की, समझी?
क्यों जी, मैंने ऐसा क्या कर दिया है जो आप मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हो? आप ना तो मुझसे बात कर रहे हो, ऐसा किया क्या है मैंने? आखिर बताओ तो। आप जब तक बताओगे नहीं मुझे कैसे पता चलेगा मेरी गलती क्या है जिसकी सज़ा आप मुझे दे रहे हो?
मुझे ना तुमसे बात ही नहीं करनी है।
भगवान जी प्लीज़ कुछ कीजिए। सुबह तक इनका मूड अच्छा कर दीजिए ना भगवान जी, और ये मेरे साथ अच्छे से पेश आने लगे। प्लीज़ भगवान जी प्लीज़ मेरी बात सुन लीजिए प्लीज़। मम्मी जी, आप सबके लिए नाश्ता लगा दूँ? हाँ हाँ लगा दे, इसमें भी कोई पूछने की बात है, नाश्ता तो करेंगे ही सब।
माँ, मेरा नाश्ता पैक कर दो, मैं वहीं जाकर खा लूँगा।
अरे मैं नाश्ता लगा ही रही हूँ ना, आप भी खाकर जाइए गरम गरम सबके साथ।
माँ, तुम्हें नाश्ता पैक करके देना है तो दो, नहीं तो मैं ऑफ़िस जा रहा हूँ।
अरे बेटा, नाश्ता करके जाना, बहू बोल रही है तो। और तू रात में भी इतनी लेट से आया था, रात में बहू ने भी खाना नहीं खाया तेरी वजह से।
माँ, मैंने किसी को नहीं बोला है भूखा रहने के लिए और ना ही मेरा इंतज़ार करने के लिए। अब किसी को शौक चढ़ा हुआ भूखे रहने का, किसी के लिए बैठने का तो मैं क्या कर सकता हूँ इसमें? बहू को अपने तो बता दे मम्मी, मुझसे कोई भी उम्मीद ना रखे, मुझे कोई लेना देना नहीं है। और तुम्हें तो पता ही है, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी ये लड़की शादी करने के लिए। तुमने मेरी ज़बरदस्ती शादी करवाई है, अब तुम देख लो तुम्हारे हिसाब से, समझी? मैं जा रहा हूँ ऑफ़िस।
अब तू ही देख ले बहू, मैं क्या करूँ? मैं तो बहुत समझाने की कोशिश करती हूँ पर ये सुनता ही नहीं है। माँ जी, ये क्या बोल रहे थे कि इन्हें मैं पसंद नहीं थी? आपने मेरी शादी ज़बरदस्ती करवाई है। ए लड़की, ज़्यादा ड्रामे मत कर, समझ में आया? जाके चुपचाप काम कर। हर चीज़ तुझे बताना ज़रूरी नहीं समझते, समझी? भाभी, जो आपके पापा ने आपको सबसे महँगी वाली साड़ी दी है ना, वो निकाल देना। मुझे देखने वाले आने वाले हैं ना, तो मैं पहनूँगी। पर वो साड़ी तो मैंने बचा के रखी थी कि मैं इनके साथ कहीं घूमने जाऊँगी तो पहनूँगी। अभी वो साड़ी मैंने एक बार भी नहीं पहनी है। ये लड़की, ज़्यादा नाटक मत कर। और मेरा बेटा कौन सा तुझको भाव दे रहा है जो तू उसके साथ घूमने जाएगी? घूमना तो छोड़, वो तेरी तरफ़ देखता भी नहीं है। चुपचाप से साड़ी लाके मेरी बेटी को दे दे। तुझे ऐसे ही घर में लेकर नहीं आए हैं। ज़्यादा नाटक करने की ज़रूरत नहीं है, जा चुपचाप काम कर। और खबरदार अगर मायके में कोई बात यहाँ की बताई तो। मेरा बेटा तो तेरी तरफ़ देखेगा भी नहीं, समझी? वो तो तेरे बाप के पैसों के खातिर मैंने अपने बेटे की ज़बरदस्ती शादी कर दी है तुझसे। उसको तू पसंद ना थी, ना है और ना होगी। उसकी पसंद तो कोई और थी, समझी? अब जा, चुपचाप काम कर। माँ जी, आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? अब जा भी यहाँ से, नाटक करती है। देखा मम्मी, भाभी कैसे नाटक कर रही है अपना सामान देने में। अरे इसको हम इसीलिए तो शादी करके लाए थे ना कि अच्छे अच्छे सामान जो भी अपने मायके से लाएगी वो हम सब ले लेंगे इससे। अरे बेटा, तू चिंता मत कर, अपने आप सुधर जाएगी। थोड़े दिन की बात है, सारी अकड़ धरी की धरी रह जाएगी। <laughs> सुनिए जी, आपकी माँ और आपकी बहन ने धीरे धीरे करके सारा मेरा अच्छा महँगा सामान लेती जा रही हैं। आप उनको कुछ बोलते क्यों नहीं? मेरे मम्मी पापा ने बहुत ही प्यार से मेरे लिए खरीदे हैं सारी चीज़ें।
देखो, तुम्हें तो मुझसे बात करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही मुझसे तुम बात किया करो। अगर तुम्हारा मन इस घर में नहीं लगता है ना तो अपने मायके चली जाओ।
ये आप क्या बोल रहे हैं जी? मैं शादी करके इस घर में आई हूँ। अरे क्या हुआ बेटा, क्यों चिल्ला रहा है?
माँ, तुम बोल दो इस लड़की को कि ये अपने घर चली जाए, यहाँ रहने की कोई ज़रूरत नहीं है और मुझे तलाक दे दे।
हाँ हाँ ये घर चली जाएगी तो तेरी बहन की शादी कैसे होगी? तेरे वो दस हज़ार की नौकरी के मत्थे हैं? बड़ा आया, तलाक दे दे। ये जो महँगे महँगे सामान लेकर आई है अपने बाप के यहाँ से, वो कौन ला के देगा तेरी बहन के लिए? दहेज हम कहाँ से ला के देंगे? खुद से तो कुछ होता नहीं है, और माँ ने जो भी जुगाड़ किया है, वो भी भेज दूँ। मुझे तो इस घर की बातें कुछ समझ में ही नहीं आ रही, आखिर ये लोग क्या बातें कर रहे हैं? अच्छा बहू, तू जा, कुछ तैयारी कर, आज गुड़िया को देखने वाले आने वाले हैं। जी माँ जी। अरे बेटा, क्यों बना बनाया काम बिगाड़ रहा है? अरे अब तेरी बहन की शादी करूँगी तो दहेज कहाँ से लाके दूँगी? कुछ है क्या हमारे पास? वही तो दूँगी ना जो बहू अपने मायके से लेकर आई है। अगर चली गई तो क्या दूँगी? तू ही बता कहाँ से लेकर आएगा। और रही बात इस लड़की से पीछा छुड़ाने की, तो चिंता मत कर तू, मैं इससे तेरा पीछा छुड़ा दूँगा, पर पहले थोड़ी शांति रख, अपना काम निकल जाने दे।
ठीक है मम्मी, अब फंसा तो दी हो तुम, देख लो अपने हिसाब से।
नमस्ते बहन जी, ये देखिए हमारी बेटी है ये। अरे वाह बहन जी, आपकी बेटी तो बहुत सुंदर है। अच्छा बहन जी, आपकी बेटी ने जो हार पहन रखा है ये उसका खुद का है क्या? वो मैं इसलिए पूछ रही थी कि शादी के बाद तो अपना सारा सामान लेकर ही आएगी ना ससुराल। हाँ जी बहन जी, मेरी बेटी का ही हार है। ठीक है फिर, मुझे ये रिश्ता मंजूर है। अच्छा बहन जी, आपकी बहू नजर नहीं आ रही, आपके बेटे की भी तो शादी हो गई है ना? अरे बहन जी, वो खड़ी तो है, यही तो मेरी बहू है। क्या ये आपकी बहू है? मैं तो समझी ये आपके घर की नौकरानी है। अब क्या करूं बहन जी, अब जो है यही है, बेचारी गरीब घर की है इसलिए ऐसी लग रही है। ठीक है बहन जी, चलते हैं हम लोग, जल्दी शादी की डेट निकलवाते हैं बच्चों की। जी जी बहन जी, ज़रूर मिलते हैं, बधाई हो। मम्मी जी, आपने मेरे हार को दीदी का हार क्यों बताया? अब वो हार ही तो बचा है मेरे पास, और वो भी मेरी मम्मी की आखिरी निशानी है, वो हार मैं नहीं दे सकती किसी को। अच्छा महारानी जी, तो तुमको लेके क्यों आए हैं इस घर में? तू एक काम कर, तू अपने घर चली जा, मैं आज ही बोलती हूँ बेटे को, तुझे तेरे मायके छोड़ के आएगा, बहुत नाटक हो गए हैं तेरे। हेलो, हाँ पापा, हाँ पापा सब ठीक है यहाँ। नहीं पापा, यहाँ सब लोग बहुत अच्छे हैं। नहीं नहीं पापा, मुझे यहाँ किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, सब लोग मुझे बहुत अच्छे से बहुत प्यार से रखते हैं। हाँ ये भी अपनी ज़िम्मेदारी बहुत अच्छे से निभाते हैं पापा, एक भाई का, एक पति का, एक बेटे का, सारी ज़िम्मेदारी बखूबी निभाते हैं। पापा मैं ये बोल रही थी, मुझे आप लोगों से मिलने की बहुत इच्छा हो रही है, मैं थोड़े दिन के लिए आ जाऊँ क्या? ठीक है पापा, मैं आती हूँ शाम तक।
मुझे माफ़ कर दो आंचल, मैं हमेशा यही समझता रहा कि पैसे वाली लड़कियाँ बहुत घमंडी होती हैं और इसीलिए तुम्हें जानने की कोशिश ही नहीं करी। यही मान लिया कि तुम भी उन्हीं लड़कियों में से एक हो, लेकिन तुम्हारे अंदर तो घमंड नाम की चीज़ नहीं है। मुझे माफ़ कर दो और तुम्हें अब यहाँ से कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ये तुम्हारा अपना घर है और तुम अब यहीं मेरे साथ रहोगी।
जो भी हुआ भूल जाओ, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है, बट प्रॉमिस करता हूँ आगे तुमको शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगा।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई स्टोरी के साथ, तब तक के लिए आप सभी को राम राम।